नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam king पर। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जीके के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जहां पर भी आपसे जीके के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जो क्वेश्चन करवाएंगे वो आपकी हेल्प करेंगे आपके एग्जाम को क्लियर करने में, आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचाने में। तो डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लगाइएगा ताकि आपके जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चलें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, उसके बाद आपको क्वेश्चन का आंसर बता दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, नेटियर सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? कहाँ पर है डियर स्टूडेंट्स? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, केरल में। कहाँ पर है? केरल में है। ए होगा आपका राइट आंसर। सेकंड आपका सेकंड देखेगा, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? तात्या टोपे का वास्तविक नाम हमने यहाँ पर बताना है। तो option C Ramchandra Pandurang, option C होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका थर्ड देखेगा, डालमा अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? डालमा अभ्यारण्य कौन से राज्य में स्थित है? राज्य का नाम आपने यहाँ पर बताना है। तो राइट आंसर है डियर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी झारखंड होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, सोलंकी वंश का संस्थापक कौन था? सोलंकी वंश का जो संस्थापक था डियर स्टूडेंट्स वो था ऑप्शन ए मूलराज प्रथम। कौन थे? मूलराज प्रथम थे जो वो सोलंकी वंश के क्या थे? संस्थापक थे। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट देखिएगा, माप तोल की दशमलव प्रणाली किस देश की देन है? जो माप तोल की प्रणाली है वो कौन से देश की, कौन सी कंट्री की देन है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी फ्रांस की डियर स्टूडेंट्स। तो सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, किसे चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? डॉक्टर सन यात सेन को चीन का क्या कहा जाता है? राष्ट्रपिता कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट देखिएगा, अहमद शाह अब्दाली का वास्तविक नाम क्या था? किसका वास्तविक नाम बताना है आपने यहाँ पर? अहमद शाह अब्दाली का। तो याद रखिएगा अहमद शाह अब्दाली का जो वास्तविक नाम था वो था अहमद खां। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट देखिएगा, कपिल धारा जलप्रपात कौन सी नदी पर स्थित है? तो कौन सी नदी पर है? ऑप्शन बी नर्मदा रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी कहाँ पर स्थित है डियर स्टूडेंट्स? याद रखिएगा जो officers training, very very important question है, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी है जो वो है चेन्नई में। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, चिल्का झील किस लिए प्रसिद्ध है? क्यों प्रसिद्ध है चिल्का झील?
तो याद रखिएगा ऑप्शन ए झींगा पालन के लिए। वहां पर क्या किया जाता है? झींगा पालन किया जाता है, इसलिए वो प्रसिद्ध है, फेमस है। तो ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था डियर स्टूडेंट्स? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका option C, Karl Marx, option C रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश कौन था? डियर स्टूडेंट्स, भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश कौन था डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, जी सी हिल्टन, सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, एलिफेंटा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी मेघालय रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? याद रखिएगा जो कांग्रेस का प्रथम पहला विभाजन हुआ था वो किस अधिवेशन में हुआ था? वो हुआ था ऑप्शन ए सूरत अधिवेशन में। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, रोहतांग दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो डियर जो रोहतांग दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, बाइबिल का जर्मन भाषा में अनुवाद किसने किया था? बाइबिल का जो जर्मन भाषा में अनुवाद है वो डियर किया था ऑप्शन ए मार्टिन लूथर ने। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, भारत के किस वर्ष, भारत में किस वर्ष वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था? तो कौन से वर्ष हुआ था डियर स्टूडेंट्स? 1972 में, 1972 में क्या हुआ था? भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था। डियर स्टूडेंट्स ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, बद्रीनाथ किस नदी के तट पर बसा है? जो बद्रीनाथ है वो कौन सी नदी के, नदी का नाम हमने यहाँ पर बताना है, तो ऑप्शन सी अलकनंदा नदी, ऑप्शन सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस नाम के भारतीय ने डायर का सहयोग किया था? तो किसने किया था? ऑप्शन बी हंसराज ने। याद रखिएगा हंसराज ने, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, India for Indians, India for Indians पुस्तक के राइटर यानी लेखक कौन है डियर स्टूडेंट्स? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चित्तरंजन दास है, जो वो इंडिया फॉर इंडियंस पुस्तक के क्या है, लेखक है, राइटर है। तो यहाँ पर आपका बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका 21 देखिएगा, ऑस्ट्रेलिया का चांसलर कौन था? ऑस्ट्रेलिया का जो चांसलर था वो कौन था dear students? Option B Metternich, option B होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? तो कौन था डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन डी नागभट प्रथम, डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, विवेकानंद को स्वामी विवेकानंद की जो उपाधि दी गई थी वो किसने दी थी? वो दी थी डियर स्टूडेंट्स महाराज खेतड़ी ने, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, कैबिनेट मिशन किसके नेतृत्व में आया था? किसके नेतृत्व में आया था? ऑप्शन ए पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में आया था डियर ए होगा आपका राइट आंसर। चलिए ट्वेंटी फाइव आपके लिए, लेह और श्रीनगर को जो संबंधित करने वाला दर्रा है उस दर्रे का नाम आपने बताना है, तो ऑप्शन सी जोजिला दर्रा, ऑप्शन सी जोजिला दर्रा होगा आपका राइट आंसर। ट्वेंटी सिक्स देखिएगा, फरक्का सिंचाई परियोजना किस राज्य में है, कौन से राज्य में है? फरक्का सिंचाई परियोजना है जो वो कौन से राज्य में, राज्य का नाम आपने बताना है, तो ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल, सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, भारत में सबसे पुराना अभ्यारण्य कौन सा है? तो डियर याद रखिएगा जो जिम कार्बेट है वो भारत में सबसे पुराना, सबसे पुराना क्या है, अभ्यारण्य है, तो सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, हरित सोना कहलाता है, इनमें से कौन है जो हरित सोना ग्रीन गोल्ड के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी चाय को हम ग्रीन गोल्ड यानी हरित सोना भी कहते हैं, डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो याद रखिएगा option A Kanchenjunga, option A रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, किस इटली निवासी को मानववाद का संस्थापक माना जाता है? तो किसको माना जाता है dear students? Option A Petrarch, option A होगा आपका राइट आंसर। चलिए थर्टी वन देखिएगा, द फॉल ऑफ मैन किसकी कृति है? किसकी कृति है dear students? Option B Michelangelo जो है द फॉल ऑफ मैन है जो वो किसकी कृति है? माइकल एंजेलो की है, तो बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका थर्टी टू देखेगा, केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है डियर स्टूडेंट्स? धनबाद में, सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका, किसके शासनकाल में 1943 में यानी 1943 में बंगाल में भयानक क्या पड़ा था? अकाल पड़ा था। तो किसका शासन था उस समय 1943 में? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए लॉर्ड लिनलिथगो के शासनकाल में उन 1943 में क्या हुआ था? भयानक अकाल पड़ा था, तो ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, बेलूर मठ का संस्थापक कौन था? तो option C Swami Vivekananda, C होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका, वरुणा परियोजना किससे संबंधित है? किससे संबंधित है डियर स्टूडेंट्स? यहाँ पर option D cloud seeding, option D होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, तिरुपति किस पहाड़ी पर स्थित है? ऑप्शन सी शेषाचलम पहाड़ी पर स्थित है। जो तिरुपति है याद रखिएगा, तिरुपति है जो वो शेषाचलम पहाड़ी पर स्थित है, सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, विद्यासागर सेतु किस नदी पर बना? नदी का नाम आपने यहाँ पर बताना है, तो ऑप्शन बी हुगली नदी, बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, मंडी सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका ऑप्शन बी व्यास नदी ऑप्शन बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट देखिएगा, भारत में गेहूं का जीन बैंक कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर भारत में गेहूं का जीन बैंक कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए करनाल में। कहाँ पर है? करनाल में। भारत में जो गेहूं का जीन बैंक है वो करनाल, करनाल सिटी याद रखिएगा करनाल में है। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है डियर ऑप्शन ए मखदूम, और ये मखदूम कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका अमेरिका का स्वतंत्रता युद्ध किस संधि के तहत समाप्त हो गया था, खत्म हुआ था? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए पेरिस की संधि, ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका रूहेला युद्ध किस वर्ष हुआ था? ये हुआ था डियर सत्रह सौ चौहत्तर में। याद रखिएगा रूहेला युद्ध हुआ था जो वो सत्रह सौ चौहत्तर में हुआ था। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट यहाँ पर आपका नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी महापौर होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका सल्तनत काल में भूमि की पैमाइश को क्या कहा जाता था? तो याद रखिएगा डियर ऑप्शन बी मशाहत, ऑप्शन बी रहेगा आपका राइट आंसर। सल्तनत काल में भूमि की पैमाइश को क्या कहा जाता था? मशाहत कहा जाता, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका सूर्य ताप का कितना प्रतिशत भाग जलवाष्प द्वारा सोख लिया जाता है? तो कितना सोख लिया जाता है डियर राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी ग्यारह प्रतिशत, डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका अठारह सौ चौवन वुड डिस्पैच किस विषय से संबंधित है? कौन से विषय से संबंधित है? ऑप्शन सी शिक्षा से, एजुकेशन से, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका पानी के प्रवाह का मापक क्या है? पानी के प्रवाह का जो मापक है वो क्या है? क्यूसेक, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट देखिएगा संसद में बराबर वोट पड़ने पर निर्णायक मत कौन देता है? संसद में बराबर वोट पड़ने पर जो निर्णायक मत है वो कौन देता है? ऑप्शन सी अध्यक्ष, ऑप्शन सी होगा आपका राइट आंसर। चलिए आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है, उत्कृष्ट गैसों की संयोजकता कितनी होती है? जो उत्कृष्ट गैस होती है जो उनकी जो संयोजकता होती है वो कितनी होती है? तो ऑप्शन डी शून्य होती है, डिस्टेंस डी होगा आपका राइट आंसर। तो डिस्टेंस ये थे आज के आपके जीके के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डिस्टेंस अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो डिस्टेंस चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ। तब तक डिस्टेंस सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।